हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सर्थ दोस्तों ये लास्ट पार्ट है चैप्टर वन का जो अभी हम डिस्क्स कर रहे थे नेचर आफ ओडिट का और फिर हमारा 27 से निव चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा और सर इसके जो नोट्स जो मैं यूज कर रहा हूँ ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा ब्रॉड कास्ट का उसे आप जॉइन कर लेंगे मैंने इस चैप्टर के सारे स्क्रिंशॉट लेके दे दिये हैं अगर आप आप आडिट करवा रहे हो तो उसका आपको क्या बेनफिट मिलेगा क्या इतना खर्चा कराने का कोई फायदा है तो सर ये है कोशन नमर 14 आपके लिए इस कोशन का जवाब हमें देना है सर सबसे पहली बात क्या-क्या फायदे हैं आप समझे सर सबसे पहला जैसे लगाएं उसका कोई गलत यूज नहीं हो रहा और इंटरस्ट ओफ य baklisVIS कि यूज यूज़ हो रहा है और इंटरु हो सकता है कि बहिए ओधर को जो मिल रहा है सही मिल रहा है उसके साथ कोई बेमानी नहीं हो रही है ठीके सर तो सर यह जो हैडिंग में लिख रहा एक बार अभी वीडियो के तुरू सने, एक बार टेस्ट में लिखके देखें, एक दो बार और वीडियो सुन लें सर, आपके दिमाग में वो सेव रहेगा, बस समझते भी चलना से, ठीक है, रिटना नहीं बस, उसके सर, moral check मिलता है, moral, moral भी पढ़ते है, moral, moral भी पढ़ते है स moral check on the employee of the auditing, सर, इसका मतलब आप दिमाग में ये रख सकते हो, कि भाया, जो employee होते हैं, उन्हें इस बात की बड़ी खुशी होती है, कि भाया, audit हो रहा है, क्योंकि अगर auditors आप बोल लेंगे कि gross profit जितना जादा, let's suppose gross profit हुआ 25%, सर, आप सबको पता है, maximum, जो हमें bonus मिलता है, 20% मिलेगा, तो employee बड़ा खुश होता है, कि वाया, कमाल हो गया, gross profit इतना है, लेकिन मालिक कह रहा है, कि मेरा तो बस 5% था, तो इन्हें सर्फ 8% मिलेगा, तो जितना जादा gross profit बड़ता है, हमारा accumulated profit, जो आपने bonus में पढ़ा होगा, है ना, उतना जादा ही, इनको क्या मिलत है, percentage of bonus मिलता है, तो employee को बड़ा अच्छा लगता है, कि वा, audit हो गया, मजा आ गया, तो employee बड़े खुश होते है, तो वह यह moral check होता है, इमानदारी से जब check होता है, audit के थुरू, तो employee लोग को बहुत खुशी होती है, कि वा कमाल हो गया, ठीक है सिर, और सर, third point आप इसमें हमें अच्छे नंबर मिलेंगे, सर, tax liability settlement क्या है, कि government यह कहती है, कि भाया, अगर audit हो गया, तो वो जो correct profit बताएंगे, क्या बताएंगे, correct profit, कौन बताएगा, auditor बताएगा, तो उसके according हमें tax liability सही मिल जाएगी, तो यह होता है, सर, tax liability settlement अच्छा हो जाता है, उसर, fourth, loan arrangement, loan arrangement कहत है, सर, कि भाया, हमें loan easily अब bank से available हो जाएगा, क्योंकि हमारे financial statements true and fair view दिखा रहे हैं, fifth, sir, point आप लिख सकते हैं, business acquisition, कि जब भी दो business आपस में मिलते हैं, तो एक दूसरे की financial liquidation और financial strength कितनी है, उसको check करते है, उसके लिए वो कहते हैं, आइटर से जड़ा कि भी आइटर भाई साब आप इसकी financial validity को check करो, तो अगर वो yes बोलता है कि हाँ, इनकी financial validity अच्छी है, तब तो लोग आप असमें acquisition करना चाहेंगे, लेकिन वो कहीगा कि नहीं भाई, यह जो दिखा रहा है, वो तो fraud है, तो कोई भी उस business को लेना नहीं ना तो उसको adopt करना चाहेगा, ठीक है सर, इसलिए financial audit होना बहुत जुरूरी है, सर, next इसमें है settlement, आप कर सकते हो, settlement of fraud industrial labor dispute, मतलब किसी भी case में कोई case चल रहा है, मतलब किसी भी court में कोई case चल रहा है, fraud से related, industrial से related, labor and dispute से related, कि भी या, बताओ profit कितना हुआ, और इनको कितने पैसे देने चाहिए, तो अगर auditor अपने sign करके बोल देगा, कि भी या, ये लो हो मेरा sign, और ये इतना इनका profit बनता है, तो इनका fraud भी जो भी होगा, वो भी निकल के बाहर आ जाएगा, industry का कोई dispute है, या labor कोई dispute है, तो वो भी बाहर निकल के आ जाएगा, कि हाँ भाई साब, ये company वाले सेच बोल रहे हैं, जोट बोल रहे हैं, सर, 7th में आप बोल सकते हो, in settlement, settlement of insurance claim, भाई, insurance claim का settlement हो रहा है, और आपकी, जो balance sheet है, वो audited है, तो आपका settlement जल्दी हो जाएगा, और easily हो जाएगा, क् जो insurance company वाले हैं, वो भी जानते हैं, कि अगर एक CA ने sign किया है, तो भाईया, इनका काम ठीकी होगा, इनका अगर stock, CA कह रहा है कि 90,000 है, तो उन्हें मानना पड़ेगा कि 90,000 है, ठीके सर, इसमें बड़ा फायदा मिलता है, इसके बाद सर, आपका next होता है सर, control over inefficiency, control over efficiency, inefficiency, मतलब जो नकारे लोग हैं, जो काम धंदा नहीं करते हैं, तो audit के दौरान पकड़ा जाएंगे, कि वो काम धंदा नहीं कर रहे हैं, वो cheating कर रहे हैं, तो overall जो wastage होती है, एक company के दौरान, वो भी कम हो जाएगी, ठीके सर, next, आप कह सकते सर, adequacy of record keeping, sir, advocacy of record keeping का मतलब क्या हो जाएगा, कि अगर आपकी books recording होती है, books के recording होती है, और आपका audit होने वाला है, तो जो वहाँ के accountant वगरा होंगे, वो बहुत अच्छे तरीके से अपनी accountancy कर लेंगे, अपना account prepare कर लेंगे, क्योंकि auditor भाई साब आएंगे, तो चार गालिया देंगे आ utilization of funds, given in, given in trust, जो trust के साथ दी गई है, किस किस ने दिया है सर, shareholder ने दिया है, या फिर हो सकता है, partnership में तो partner ने दिया हो, या फिर जो भी company है, तो members ने जो भी पैसे दिया है, उनका जो भरोसा है, कि वह या हमारे जो पैसे हैं, वो सही purpose और सही मकसद के लिए यूज हो रहे ह उनका भरोसा बना रहेगा सर, अगर आप audit कर वा लोगे तो, to account for, to account for मतलब आप audit के थुरू क्या कर रहे हो, अपनी जवाब दे ही दे रहे हो, कि हाँ भी या हमारा पैसे सही जगए यूज हो रहे है, ठीक है, तो to account for का मतलब सर, मैंने आपको पहले ही बताया था, to give explanation for, ठ हमने आपके एक एक पाई का एकदम बहुत इमांदारी से यूज किया, उसके पाद सर, एक चीज़ होती है, arbitration, arbitration, sir, arbitration का मतलब होता है, sir, panchayat, panchayat, ठीक है, और इंग्लेस में, sir, इसको बोलता है, settlement body, settlement body, settlement body, settlement body का मतलब क्या होता है, कि, settlement body का मतलब होता है, sir, कि, आप दो लोगों के बीच पे जगड़ा हो रहा है, कि नहीं पे मेरी चलेगी, नहीं पे मेरी चलेगी, तो panchayat के पास जाते है, third person के पास, जो क्या करता है, जो ये कहता है, कि नहीं यार, आपको ना तो ये करना है, ना तो ये करना है, वो बीच का रास्ता बता देता है, ताकि आप ये कहके दोनों ही party क्या हो जाए, satisfied हो जाए, उसे sir arbitration कर दे, तो audit होने से arbitration जल्दी हो जाता है, मतलब दोनों party का settlement जल्दी हो जाता है अगर हमारा audit हो जाए, ठीक है sir, उसके असर एक वड़ होता है appraisal of internal control, अब सरी appraisal क्या होता है, AWP, RAISL, appraisal का असर मिनिंग हो solution, मतलब audit होने से internal control कैसा है, कैसा नहीं है, जो management है, या फिर जो हमारे shareholder है, जो हमारे TCWG है या जिर लोग का पैसा लगा है, पार्टनर्स हो गरा है, उनको पता चल जाता है कि विया ये company सच में जो कह रही है, वो करती है या बस दिखावा कर रही है, ठीक है sir, उसके बाद partnership का अगर reconstruction कराना हो, company को, partnership को दुबारा से करवाना हो, जैसे आपने पढ़ा होगा, गीता चले गई, बवीता अमर गई, है, sorry, बस example ले रहा हूँ, गीता बवीता आ गई, सीता और राम चले गई, फिर या दो आ गई, दो चले गई, तो ये जो चीज़े होती रहती है, इस assistance to government to decide grants, ठीक है, कि अगर government आपको help करना चाहती है, assistance का मतला होता है, to help, अगर government आपको help करना चाहती है, grant के थुरू, तो पहले वो आपकी balance sheet देखेगी, कि अगर आपका audited account है, तो वो आपको grant बड़े अच्छे से दे देगी, कि हाँ भीया, ये अच्छा काम कर रहे है, हमारे देश की भलाई का काम कर रहे है, इनको grant देनी चाहिए, तो overall sir, ये question finished हो गया, तो thank you, God bless you, and God give you lot of success and happiness in your life, जे जिनेंद्रा, अल्ला हाफिस, खुदा हाफिस, स्रीकाल, और दोस्तों बस यही कहूँगा, पसंद आए तो like कीचे, comment कीचे, and share कीचे अपने दोस्तों से, जिनको आप किस तरह ही जरुरत हो, ठीक है दोस्तों, और ये chapter finish हो गया है, और आप इसे join कर सकते हैं, sir, मेरा telegram का group, जिसका link description box में given है, और sir, अच्छे से पढ़िए, अपनी तयारी अच्छे से कीचिए, भगवान आपको सफलता दे, आपको बहुत आगे ले चाहे, God bless you, take care and bye-bye.